हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने infinix hot 30i Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन का storage आप कैसे बढ़ा सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप ना अपने फ़ोन का storage को दो तरीकों से आप बढ़ा सकते हैं। पहला तरीका ये होता है कि आप अपने फ़ोन में किसी भी मेमोरी कार्ड का यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपके फ़ोन का storage बढ़ जाएगा। दूसरा तरीका ये होता है, आप अपने मोबाइल फ़ोन से अगर फालतू का डेटा हटा देंगे तो इससे आपके मोबाइल फ़ोन का storage जो है वो बढ़ जाएगा। ठीक है, आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन से फालतू का डेटा हटा के आप अपने फ़ोन के storage को कैसे बढ़ा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं इन सभी ऐप्स को रीसेट करना है, यानी कि इन सभी ऐप्स का डेटा क्लियर करना है। कैसे? देखिए, अगर आप किसी भी ऐप को उंगली से दबा के रखेंगे ना तो एक छोटा सा पेज ओपन होगा। इस पेज में आपको ये सर्कल ऐप इन्फो लिखा हुआ दिखाई देता है। ऐप इन्फो या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे आपको टैप करना है, तो आपका ये वाला पेज आएगा। इस पेज में आपको ये storage एंड कैच का ऑप्शन मिलता है, इसे टैप करना है। इसके अंदर दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो क्लियर storage का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले इसे क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद आपको इसे क्लियर storage पे टैप करना है। आपका एक पेज आएगा डिलीट ऐप डेटा का, इस इसमें आपको ओके का बटन टैप करना है। ठीक है, <clears throat> यहाँ पर आपको यूजर डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फोन के सभी ऐप्स को रीसेट कर देना है। ठीक है, अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपके देखिए मोबाइल फोन में ना काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स होंगे जो कि फालतू के होंगे। ठीक है, तो जितने भी ऐप ऐप्स आपको यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है, जिन ऐप्स को आप यूज़ नहीं करते हैं उन ऐप्स को अपने फ़ोन से हटा देना है, यानी कि अनइंस्टॉल कर देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए आप कभी भी किसी भी ऐप को अगर अपने फ़ोन में इंस्टॉल करते हैं ना तो वो जो ऐप होता है किसी ना किसी एमबी का होता है, दस बीस पचास सत्तर अस्सी नब्बे किसी ना किसी एमबी का होता है। तो जब वो इंस्टॉल होता है आपके फ़ोन में तो वो आपके फ़ोन के storage को कवर करता है। तो अगर आप इसी तरीके से फालतू के ऐप्स अपने फ़ोन से हटा देंगे तो इससे आपके फ़ोन का storage बढ़ जाएगा। ठीक है, <clears throat> अब आपको अगला काम ये करना है, देखिए आपको है ना अपने फ़ोन की है ना गैलरी को ओपन करना है। ठीक है, फ़ोन की गैलरी को ओपन कीजिए। फ़ोन की गैलरी के अंदर आपने जितनी भी फालतू की फोटो वीडियोस आपने रख रखी है ना, तो वो सारी की सारी फालतू की फोटो वीडियोस जो है वो आपको परमानेंट डिलीट कर देनी है, जिससे आपके फ़ोन का storage बढ़ जाएगा। ठीक है, अब आपको अगला काम ये करना है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन में ना काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स होंगे जिनके अंदर बैकअप की सेटिंग होती है। तो जिस जिस ऐप के अंदर आपको बैकअप की सेटिंग मिलती है उन ऐप्स के अंदर से आपको बैकअप सेटिंग बंद करनी है। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ एक ऐप के बारे में। देखिए यहाँ पर फ़ोन की गैलरी को मैंने ओपन किया, इसमें सबसे ऊपर राइट साइड की टॉप पर ये प्रोफाइल पिक्चर होती है, इसे टैप करना है। यहाँ पर एक पेज आएगा, इसमें देखिए बैकअप की सेटिंग है। ये बैकअप सेटिंग मेरी पहले से ऑफ है, अगर आपकी चालू रहती है तो इसे आपको बंद कर देना है। और भी जिस जिस ऐप में आपको बैकअप सेटिंग मिलती है उन सभी ऐप्स में से बैकअप सेटिंग को बंद करना है। ठीक है, तो ये तो होगी ऐप्स की बैकअप सेटिंग की बात। अब आपको है ना अपने मोबाइल फोन की बैकअप सेटिंग बंद करनी है। ठीक है, इसके लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको ये बैकअप का सेटिंग मिलता है। ठीक है, अब ये बैकअप सेटिंग के अंदर आपको ये आ, ये चालू रहती है तो इसे भी आपको बंद कर देना है, ठीक है ना। देखिए बैकअप सेटिंग अगर हमारी चालू रहती है ना तो इससे हमारे फ़ोन का storage जो है बार बार फुल हो जाता है। अगर आप बैकअप सेटिंग को बंद कर देंगे तो इससे आपके फ़ोन का जो storage होगा वो आपका बढ़ जाएगा, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस करना ये है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस में से कोई भी प्रोसेस अगर काम नहीं करता है तब आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फ़ोन को रीसेट करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए मोबाइल फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे की साइड इस सिस्टम पे टैप करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको ये रीसेट ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन का storage भी बढ़ जाएगा। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी काम का डेटा है, जो सिर्फ आपका जरूरी डेटा है, सिर्फ वही आपको किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर करना है या उसका बैकअप ले लेना है, ठीक है। फालतू का डेटा फोन में ऐसे ही छोड़ देना, वो रीसेट करने से फालतू का डेटा डिलीट हो जाएगा, ठीक है। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही फोन को रीसेट करना है, ठीक है। इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस बताए सारे आपको यूज करने हैं, तो इससे आपके फोन का storage बढ़ जाएगा, ठीक है।